दोस्तों आज के video में हम देखेंगे Bitcoin का प्राइस आगे कितना जा सकता है, Ethereum का एनालिसिस करूंगा मैं लॉन्ग टर्म में भी और शॉर्ट टर्म trading भी आप देख के कर सकते हैं उसको, और मैं करूंगा एनालिसिस EOS का। तो ध्यान से इस video को end तक देखना ताकि आप भी ऐसे ही trading कर सकें। hello dosto, स्वागत है crypto king of India में। मैं और ग्लोबल राशिद आ रहे हैं 29 और 30 सितंबर को आपके शहर दिल्ली में टेक्निकल एनालिसिस का सेमिनार लेकर, जिसमें candlestick patterns, chart patterns, indicator, curve के शेप को देख के ट्रेड करना, मनी मैनेजमेंट, रिस्क मैनेजमेंट, ये सारी चीज़ें एडवांस लेवल में सिखाई जाएगी। तो जो भी हमारे दोस्त दिल्ली आना चाहते हैं वो स्क्रीन में दिए हुए मेल पर सेमिनार के पेमेंट की डिटेल्स ले सकते हैं। तो दोस्तों 15 सितंबर पेमेंट की लास्ट डेट है, तो जल्दी से जल्दी अपनी सीट बुक कर लीजिए क्योंकि बहुत ही लिमिटेड सीट्स है। तो दोस्तों ये है BTC USD का चार्ट, जैसा कि आप देख सकते हैं वन डे का चार्ट मैं खोला हूँ बिटफिनेक्स का और प्राइस चल रहा है अभी 6351। तो दोस्तों ऐसा हुआ है यहाँ पे कि वन डे का जो क्रॉसओवर है वो हो चुका है 7 और 30 मूविंग एवरेज में। तो यहाँ पे ये क्रॉसओवर होने के बाद क्या होता है मैं आपको ऑलरेडी पहले video में बता चुका हूँ कि यहाँ पे हम बेरिश हो जाते हैं कि 7 का मूविंग एवरेज 30 के मूविंग एवरेज को क्रॉस कर दिया है वन डे के चार्ट में। लेकिन दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि ये जो आप ग्रीन कैंडल देख रहे हैं लगातार जो आ रहा है, तो ये दोस्तों यहाँ तक जा सकता है ऊपर की तरफ 6500, 6600 डॉलर पे, और वहाँ पे ट्रैप करके लोगों को फिर से प्राइस नीचे की तरफ आ सकता है। तो ऐसा बहुत केसेस में हुआ है। तो यहाँ पे भी हो सकता है कि प्राइस यहाँ से ऊपर चले जाए फोर्सफुली आज या कल में और फिर नीचे की तरफ आ जाए, क्योंकि ट्रेंड जो बना है वो तो दोस्तों डाउन साइड का ही बना है। तो हम अभी बुलिश नहीं जाएंगे। अगर ये प्राइस ऊपर की तरफ अच्छे से ब्रेक करता है, क्रॉसओवर होता है, फिर हम बुलिश ट्रेंड की बात करेंगे। जब बेरिश ट्रेंड चल रहा हो तो उसकी ही बात करना चाहिए, क्यों ज़बरदस्ती बुल रन बुल रन की हम बात करें। तो दोस्तों अब मैं आपको ट्रेडिंग व्यू से समझाता हूँ कि ये जो डिसेंडिंग ट्रायंगल बना था 3 डे के चार्ट में आपको मैं दिखाया था पहले भी, यहाँ पे 1 डे का चार्ट है। तो दोस्तों ये डिसेंडिंग ट्रायंगल तो है, ये अगर ब्रेक हो जाता है 5850 के आसपास तो दोस्तों हम आराम से 5000 डॉलर और उससे भी नीचे अगर बात करें तो 4800 डॉलर और 4600 डॉलर देख सकते हैं। लेकिन दोस्तों इसकी हाइट के हिसाब से प्राइस जाना पॉसिबल नहीं है, इसलिए आप ऐसा मत सोचिए कि जितनी इसकी हाइट है उतना जा सकता है प्राइस, क्योंकि जितनी इसकी हाइट है अगर उतना प्राइस चले गया तो Bitcoin का प्राइस तो ज़ीरो हो जाएगा, जो कि पॉसिबल नहीं है। तो दोस्तों ऐसे पैटर्न को समझना भी ज़्यादा ज़रूरी है कि आप थोड़ा अपना दिमाग लगा के समझे भी कि क्या ये पॉसिबल है। तो अगर ये ब्रेक होगा तो वो हाइट के हिसाब से तो टारगेट नहीं लेगा, उतना पॉसिबल नहीं है। लेकिन दोस्तों अगर हम यहाँ पे सपोर्ट की बात करें तो 5100 पे एक सपोर्ट है, दूसरा सपोर्ट है 4800 के आसपास और तीसरा सपोर्ट है 4400 4500 डॉलर के आसपास। तो दोस्तों 5850 को अगर ब्रेक करता है तो एक अच्छा लो हम देख सकते हैं और बाय करने का अपॉर्चुनिटी रहेगा दोस्तों लॉन्ग टर्म के लिए भी और शॉर्ट टर्म के लिए भी, क्योंकि आप जानते हैं क्रिप्टो करेंसी का आगे का फ्यूचर कितना ब्राइट है।
तो अब हम एनालिसिस कर लेते हैं दोस्तों मूविंग एवरेज के थ्रू भी। तो यहाँ पे मैंने 50 और 200 का मूविंग एवरेज लगा लिया है और 4 घंटे का चार्ट मैं खोल लेता हूँ। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि 4 घंटे का चार्ट है जो, उसमें 50 और 200 का मूविंग एवरेज क्रॉस होने वाला है। तो ये क्रॉस ओवर ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ आप लोगों को कि कितना इंपॉर्टेंट होता है। तो यहाँ पे क्रॉस ओवर होने पे भी सेलर सेल करेंगे, प्राइस नीचे की तरफ आएगा। और अगर हम ऊपर की बात करें दोस्तों कितना जा सकता है, तो ये जो रेजिस्टेंस दिखा रहा है ये दिखा रहा है सिक्सटी फाइव फिफ्टी डॉलर का, मतलब प्राइस अभी भी यहाँ से सिक्सटी फाइव फिफ्टी डॉलर तक जा सकता है, लेकिन डाउन साइड आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। मैं अप साइड की बात नहीं करूंगा दोस्तों, क्योंकि अगर मूविंग एवरेज सब कुछ क्रॉस हो रहा है तो अप साइड की हम बात क्यों करेंगे। अगर ये क्रॉस ओवर होने के बाद यहाँ पे होल्ड कर लेता है प्राइस और फिर मूविंग एवरेज घूम जाता है, तब हम ऊपर की साइड की बात करेंगे। लेकिन जब हम डाउन साइड में चल रहे हैं तो ऊपर की बात करने का फ़ायदा नहीं है। तो अभी दोस्तों सिक्सटी फाइव फिफ्टी तक जा सकता है, लेकिन उसके बाद वो नीचे आने की कोशिश करेगा बिल्कुल, और अपने सपोर्ट को टेस्ट करने की कोशिश करेगा, जो कि सपोर्ट दिखा रहा है फिफ्टी एट हंड्रेड डॉलर के आसपास। तो देखेंगे दोस्तों इसको ये तुरंत ब्रेक करता है या फिर फिफ्टी एट हंड्रेड डॉलर आने के बाद थोड़ा बाउंस करता है sixty two sixty three hundred dollar तक और फिर इस लाइन को ब्रेक करता है, या फिर दोस्तों ये ऊपर वाली ट्रेंड लाइन को ब्रेक करने के लिए जाता है। अगर हम ऊपर की बात करें दोस्तों, अगर ये ट्रेंड लाइन ब्रेक हो गया, मतलब अगर हम फुल कंफर्मेशन के साथ बोलें तो सेवेंटी फाइव हंड्रेड डॉलर के ऊपर अगर जाता है एक अच्छा कैंडल तो हम एक अच्छा रैली देख सकते हैं तब। लेकिन उसके पहले आप अगर बुलिश हो जाएंगे तो आप फिर से वैसे ही लॉस करते आएंगे जैसा कि आपने ऑल्ट कॉइन्स में लॉस किया है। ईथर को पाँच सौ डॉलर पे, छः सौ डॉलर पे लोगों की बातें सुन के बुल रन आएगा बुल रन आएगा बोल के बाय करते गए और अभी दो सौ डॉलर चल रहा है। मतलब दोस्तों देख के इन्वेस्टमेंट करना है, ये आप ध्यान दीजिएगा। कभी भी चार्ट को एनालिसिस करके लॉन्ग टर्म में ही इन्वेस्टमेंट कीजिए। वैसा इन्वेस्टमेंट का कोई मतलब नहीं है कि आप आठ सौ डॉलर पे बाय कर लिए और आप बोल रहे हैं कि दो तीन साल बाद ये अच्छा प्राइस चले जाएगा। तो दोस्तों सबको पता है जब दो तीन साल बाद चार्ट अच्छे बनेंगे, वन डे का चार्ट घूमेगा, वन वीक का घूमेगा, वन मंथ का घूमेगा, तो प्राइस ऊपर की तरफ जाएगा। लेकिन क्या आठ सौ डॉलर पे ईथर को बाय करना सही था, बजाय इसके कि हम दो सौ डॉलर पे बाय करें तो ऑलरेडी जब आठ सौ डॉलर जाएगा तो चार गुना हमारा पैसा हो जाएगा। तो दोस्तों ध्यान दीजिएगा, एनालिसिस करके ही इन्वेस्टमेंट कीजिएगा। अब हम इचिमोकू के थ्रू भी बी टी सी यू एस डी का चार्ट का एनालिसिस कर लेते हैं। जैसा कि चार घंटे का चार्ट मैं खोल लिया हूँ, तो यहाँ पे देख सकते हैं सब कुछ क्रॉस होके बेरिश हो गया है। एक बुलिश कंफर्मेशन तभी मिलेगा जब ये वाला सपोर्ट चार घंटे में क्रॉस होगा। ये चार घंटे की चार्ट की बात हो रही है दोस्तों, तो चार घंटे के चार्ट में आप समझ गए होंगे कि बुलिश और बेरिश कितना होता है। वन डे के चार्ट में बुलिश और बेरिश ज़्यादा होगा, चार घंटे के चार्ट में उससे कम होगा। तो अगर हम बात करें तो ये सिक्स सेवन सेवन थ्री के आसपास दिखा रहा है रेजिस्टेंस। अगर इसके ऊपर क्लोज होगा प्राइस यहाँ पे होल्ड करने के बाद, तब वो ऊपर की तरफ जा सकता है। लेकिन अगर यहीं से एक बाउंस आ जाता है दोस्तों sixty six hundred dollar, sixty seven hundred dollar पे, तो मेरे हिसाब से वो शॉर्ट करने का सबसे बेस्ट समय रहेगा और मैं भी वही करूँगा। तो दोस्तों ऐसे ही आप भी trading कीजिए, थोड़ा चार्ट को समझिए कि प्राइस जब यहाँ पे होल्ड करेगा तब टेंकन सेन किजुन को क्रॉस करेगा। लेकिन अगर प्राइस यहीं से जंप कर जाता है यहाँ की तरफ तो वो एक सेलिंग अपॉर्चुनिटी रहती है, हमें मार्केट देता है, तो हमें वहाँ पे सेल करना चाहिए। तो दोस्तों BTC USD का चार्ट बहुत क्लियर है, बेरिश की बात मैं कर रहा हूँ और मैं हमेशा से दोस्तों बेरिश ही रहा हूँ, क्योंकि प्राइस जब पलट ही नहीं रहा है तो मैं बुलिश क्यों हूँ। जब प्राइस पलट जाएगा तब मैं बुलिश हो जाऊँगा। तो दोस्तों या तो प्राइस ऊपर की तरफ जाके पलट जाए, पचहत्तर सौ डॉलर के ऊपर चले जाए, तब मैं बुलिश हो जाऊंगा, या फिर मेरे को एक बारह घंटे और वन डे के चार्ट में एक बड़ा हैमर दिखे जो दोस्तों कम से कम आठ सौ नौ सौ डॉलर का हो, मतलब उसका शेडो हो नीचे की तरफ और एक अच्छा क्लोजिंग प्राइस ऊपर हुआ होगा, तब मैं बुलिश होऊंगा। उसके पहले मैं बिल्कुल भी बुलिश नहीं हूँ, भले प्राइस चले जाए ऊपर की तरफ, मुझे मतलब नहीं है। तो दोस्तों अब हम ईथर यूएसडी की बात करते हैं। तो जैसा कि मैं बताया था ये पेनेंट के बारे में, तो पेनेंट तो ब्रेक हो गया है, लेकिन हम इसको ट्रायंगल समझ के जो ट्रेड कर रहे थे उसके हिसाब से एक सौ नब्बे डॉलर का टेक प्रॉफिट हमने लगा लिया था। लेकिन अगर ये पेनेंट है दोस्तों तो पेनेंट के पोल की हाइट के बराबर प्राइस नीचे की तरफ जाएगा, जो कि मुझे दिखा रहा है सपोर्ट एक सौ चालीस डॉलर के आसपास। मतलब ईथर का प्राइस भी एक सौ चालीस डॉलर के आसपास जा सकता है, जहां पे बहुत ही बड़ी बाइंग अपॉर्चुनिटी रहेगी। तो दोस्तों ये वन डे के चार्ट में मैं आपको दिखा रहा हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं सपोर्ट मैंने कैसे ड्रॉ किया है, वो भी आपको दिखा दे रहा हूँ कि कहाँ से मैंने ड्रॉ किया है। तो दोस्तों ये जो थी सपोर्ट की लाइन, यहाँ पे आप देख सकते हैं एक सौ छत्तीस डॉलर आया था दोस्तों अट्ठारह जुलाई के आसपास, पंद्रह जुलाई के आसपास दो हज़ार सत्रह में। तो उस लो को मैंने मिलाया है यहाँ से इस लो के हिसाब से, तो उतना आ सकता है। और मैंने पेनेंट की हाइट भी देखी है, जो कि दोस्तों देख सकते हैं आप, अगर पेनेंट की हाइट यहाँ से हम कैलकुलेट करें कि पोल की हाइट कितनी है, तो वो दिखा रहा है चार सौ दस डॉलर के आसपास से ढाई सौ डॉलर तक, मतलब एक सौ साठ डॉलर का पोल दिखा रहा है हमको। और अगर हम उसको ब्रेकआउट पॉइंट से कैलकुलेट करें दो सौ बयासी डॉलर के आसपास से, तो इसकी हाइट के हिसाब से टारगेट एक सौ बीस डॉलर होगा। लेकिन हमको सपोर्ट भी देखना है पिछला, तभी तो हमारा ट्रेड थोड़ा सही हो पाएगा, हम टेक प्रॉफिट ले पाएंगे। तो एक सौ चालीस डॉलर मेरे हिसाब से सपोर्ट बेस्ट है यहाँ जिस हिसाब से दिखा रहा है, क्योंकि दोस्तों एक सौ चालीस चले जाता है तो यहाँ पे डबल बॉटम हमारा लगेगा, एक सौ छत्तीस डॉलर पिछला था और एक सौ चालीस डॉलर यहाँ पे आ जाएगा, तो फिर प्राइस ऊपर जाने की कोशिश करेगा। तो उस हिसाब से पेनेंट भी कंफर्मेशन दे दिया है हमें और हमारा एक सपोर्ट भी है। तो अगर प्राइस बीटीसी का ऊपर की तरफ जंप नहीं करता है, अच्छे अच्छे कैंडल नहीं आते हैं बीटीसी में होल्ड करने के बाद, तो दोस्तों बीटीसी नीचे की तरफ आएगा और Ethereum भी अपना टारगेट एक सौ चालीस डॉलर का ले लेगा। तो ऐसे में दोस्तों एक आप अच्छा ट्रेड कर सकते हैं Ethereum में भी। जैसा कि आप देख सकते हैं पिछले दो दिन में दोस्तों एक बड़ा बड़ा स्पिनिंग टॉप बना है, आप इसको स्पिनिंग टॉप कह सकते हैं। तो यहाँ पे जो है हमें रिवर्सल करने के लिए, तो Ethereum के चार्ट में दोस्तों दो रिवर्सल कैंडल बन गए हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है रिवर्सल कैंडल बन गया है तो वो ऊपर की तरफ ही जाए, वो नीचे की तरफ भी ब्रेक हो सकता है। लेकिन अगर वो इस हाई को ब्रेक कर देता है दो सौ दस, दो सौ बारह डॉलर के हाई को। तो हम देख सकते हैं थोड़ा एक ऊपर का मूव, लेकिन मुझे नहीं लगता दोस्तों इतने आसानी से ब्रेक करेगा, क्योंकि अभी एक सौ पंचानवे डॉलर चल रहा है। तो हम देखेंगे आगे आने वाले दिन में क्या हो सकता है। तो आप इस स्पिनिंग टॉप को देख के भी एक ट्रेड कर सकते हैं। अगर आपने मेरा स्पिनिंग टॉप का वीडियो नहीं देखा है तो मेरे चैनल पे जाके आप उसे देख सकते हैं। तो दोस्तों Ethereum का साफ साफ मैं आपको बता दिया हूँ, एक सौ चालीस डॉलर आ सकता है अगर बीटीसी भी फिफ्टी एट हंड्रेड डॉलर के सपोर्ट को क्रॉस करेगा। तो देखेंगे दोस्तों क्या होता है Ethereum के चार्ट में। अगर हम चार घंटे की चार्ट की बात करें तो कोई भी क्रॉस ओवर हमें देखने को नहीं मिला है। प्राइस बिल्कुल नीचे की तरफ आ रहा है तब से और आते जा रहा है। तो यहाँ पे बड़े-बड़े कैंडल चाहिए दोस्तों, एक अच्छा हैमर चाहिए बड़ा, जो कि बुलिश कंफर्मेशन हमको दे और प्राइस ऊपर की तरफ जाए, जो कि मुझे दिख नहीं रहा है अभी की चार्ट में, इसलिए मैं एक सौ चालीस डॉलर की बात कर रहा हूँ। हो सकता है एक सौ चालीस डॉलर ना आए, क्योंकि दोस्तों अगर सपोर्ट है वहाँ पे तो उसको ध्यान में देना ज़रूरी है और उस हिसाब से ट्रेड करना है। नहीं आया एक सौ चालीस डॉलर तो बिल्कुल ऊपर की तरफ तो जाएगा, तो वहाँ पे हम ट्रेड ले लेंगे। तो हमारा दोनों तरफ लॉस तो है ही नहीं, लॉस तो सिर्फ उसको है जिसने इन्वेस्टमेंट करके बैठा है पाँच सौ डॉलर छः सौ डॉलर पे, तो उन्होंने नहीं देखा चार्ट को सही से और इन्वेस्टमेंट कर दिया दोस्तों, इसलिए वो लॉस में है। अगर आप ट्रेडिंग कर रहे हैं तो बिल्कुल प्राइस अगर ऊपर की तरफ जाता है तो भी आप प्रॉफिट में रहेंगे, क्योंकि आप रेजिस्टेंस ब्रेक करने पे बाय कर लेंगे, और अगर प्राइस नीचे की तरफ जाता है तो भी आप प्रॉफिट में रहेंगे, क्योंकि आप सपोर्ट ब्रेक होने पे शॉर्ट सेलिंग कर देंगे। तो दोस्तों ईथर के चार्ट में इतना ही है। अब हम बात कर लेते हैं EOS की। तो दोस्तों EOS में जैसा कि आप देख सकते हैं चार घंटे का चार्ट है, पचास और दो सौ का मूविंग एवरेज है और यहाँ पे ये क्रॉस होने को आ गया है। लेकिन दोस्तों अगर हम रेजिस्टेंस की बात करें इसमें, तो ऊपर का जो रेजिस्टेंस दिखा रहा है वो दिखा रहा है five point two eight dollar का, और नीचे का जो सपोर्ट दिखा रहा है वो दिखा रहा है four point five two dollar का, जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था। और दोस्तों आपको ये याद होगा कि Telegram में भी मैंने डाला था कि six point eight two dollar तक जा सकता है मैक्स, जब वो प्राइस यहाँ पे था फाइव पॉइंट सेवन डॉलर के आसपास। तो दोस्तों वहीं से वो रिवर्सल हो गया है। देख सकते हैं आप कितना बेहतरीन काम करता है हमारा सपोर्ट और रेजिस्टेंस। और इसको मैंने दोस्तों इचिमोकू से भी आपको समझाया था, जो मैं अभी आपको फिर से समझाने वाला हूँ। तो दोस्तों ऐसे ही सपोर्ट और रेजिस्टेंस को यूज़ कीजिए, आप बहुत अच्छा ट्रेड कर पाएंगे और दस-दस परसेंट पंद्रह परसेंट प्रॉफिट लेके कैपिटल को भी बहुत तेज़ी से बढ़ा पाएंगे। तो अगर यहाँ पे सपोर्ट और रेजिस्टेंस की बात करें दोस्तों, तो अगर ये वाला सपोर्ट टूट जाता है फोर पॉइंट फाइव डॉलर का, तो हम EOS को थ्री पॉइंट एट टू डॉलर तक देख सकते हैं। लेकिन उससे पहले हो सकता है दोस्तों ये इस रेजिस्टेंस को छूने जाए 5.28 डॉलर के आसपास को, और वहाँ पे चार घंटे का क्रॉसओवर हो जाए और वहाँ से फिर थोड़ा बेरिश सेंटीमेंट शुरू हो जाएगा मार्केट में। तो ये तो है दोस्तों मूविंग एवरेज और सपोर्ट रेजिस्टेंस की बात। अब हम EOS को इचिमोकू के थ्रू भी समझ लेते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं दो घंटे में टेंकन सेन ने किजुन को क्रॉस कर दिया है। तो ये क्रॉसओवर इंपॉर्टेंट होता है, लेकिन ऊपर दोस्तों क्लाउड को ब्रेक करना भी इंपॉर्टेंट होता है अगर हमको एक रैली देखना है दो घंटे के चार्ट में, लेकिन वो पॉसिबल नहीं लग रहा है। तो ये क्लाउड के कहाँ तक जा सकता है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे वही दिखा रहा है दोस्तों रेजिस्टेंस 5.26 डॉलर का, जो कि मैंने आपको यहाँ पे बताया है। तो देख सकते हैं यहाँ पे भी 5.28 डॉलर 26 डॉलर के आसपास दिखा रहा है। उसके ऊपर की अगर हम बात करें तो 5.7 डॉलर, तो इस रेजिस्टेंस तक जा सकता है यूएस का प्राइस अगर बीटीसी भी थोड़ा ऊपर की तरफ जाए। तो यहाँ पे अगर हमने बाय किया तो हम थोड़ा सा सेल यहाँ पे कर देंगे, प्राइस नीचे आते जाएगा तो हम पूरा सेल कर देंगे, या फिर अगर प्राइस एंट्री ले लेता है क्लाउड के अंदर तो हम अपना टेक प्रॉफिट 5.7 डॉलर के आसपास लगाएंगे। तो ऐसे करके एक अच्छा प्रॉफिट हो जाएगा हमको 10% 15%, उससे हमारा कैपिटल भी धीरे धीरे इंक्रीज होते रहेगा। अब मैं इसको वन डे के चार्ट में दोस्तों दिखा देता हूँ कि वन डे के चार्ट में क्या हो रहा है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ से जो रैली आया था वो किजुन को टच किया और प्राइस नीचे की तरफ आ गया। और मैं ये पिछले वीडियोस में शायद 3-4 वीडियो पहले भी आपको बताया था कि यहाँ पे किजुन का रेजिस्टेंस है और प्राइस नीचे की तरफ आ जाएगा। और सेम मैंने Telegram पे भी बताया था। तो आपने अभी तक Telegram ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया तो उसको भी ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पे मैं आपको लेटेस्ट अपडेट देते रहता हूँ bitcoin और ऑल्ट कॉइन्स को लेके। तो देख सकते हैं किजुन का रेजिस्टेंस कितना बड़ा था, प्राइस नीचे की तरफ आ गया। और दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं 4.6 डॉलर के आसपास प्राइस आया है, फिर से बाउंस करने की कोशिश कर रहा है। लेकिन देखेंगे दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा 5.3 डॉलर 5.4 डॉलर तक जाना चाहिए और फिर से नीचे की तरफ आना चाहिए। तो वो हम सपोर्ट और रेजिस्टेंस में ऑलरेडी देख चुके हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं पूरी तरीके से बेरिश सेंटीमेंट बना हुआ है। अगर बुलिश जाना है तो सारे चीज़ को क्रॉस होना पड़ेगा, मूविंग एवरेज को क्रॉस होना पड़ेगा, टेंकन सेन किजुन सेन का क्रॉस ओवर इंपॉर्टेंट रहेगा। और वन डे में सबसे बड़ी बात दोस्तों ये क्लाउड ब्रेक होना चाहिए जब हमें बुलिश जाना है। तो यहाँ पे अगर ये बुलिश की बात करें हम, तो यहाँ पे अगर ये होल्ड करके धीरे धीरे यहाँ से प्राइस क्लाउड के अंदर एंट्री लेता है तो इस लेवल को ब्रेक करना दोस्तों इंपॉर्टेंट हो जाएगा अगर ऑल टाइम बुलिश जाना है, जो कि मुझे किसी भी हाल पे दिख नहीं रहा है अभी के चार्ट को देख के। हो सकता है चार्ट आने वाले दिन में पलट जाए, क्योंकि चार्ट दोस्तों हमेशा ही कैंडल्स के आने से पलट जाते हैं। एक अगर अच्छा कैंडल बनेगा अच्छे टाइम फ्रेम में तो वो उसको चार्ट को पलटाने की कोशिश करेगा, लेकिन प्राइस को होल्ड करना पड़ेगा उतने दिन तक, जो कि पॉसिबल नहीं हो पाता है। तो इसलिए देखेंगे हम आगे क्या होता है। तो हमको तो सिर्फ सपोर्ट और रेजिस्टेंस देख के ही ट्रेड करना है, छोटा मोटा ही ट्रेड लेना है दोस्तों 10 से 15% का, ताकि आप भी उसमें अगर लेवरेज भी यूज़ कर रहे हैं, 2 गुना लेवरेज या फिर 3 गुना लेवरेज यूज़ कर रहे हैं, तो भी आपको एक अच्छा प्रॉफिट हो जाएगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर देना, और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो, क्योंकि यहाँ पे मैं लाता हूँ ट्रेडिंग से रिलेटेड रोज एक वीडियो।
और अगर आपने हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो उसको भी ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि मैं वहाँ पे लेटेस्ट अपडेट देते रहता हूँ।
Like this video, subscribe this channel and hit the bell icon.